ओ बेटा जी, ओ बेटा जी।
बच्चों, ये है हमारा LECTURE 243 और हम कर रहे थे आपकी English की NCERT टेक्स्ट बुक हनी सकल में से chapter the banyan tree. So हम थे पेज नंबर 131 पे और हम थे इस चैप्टर के क्लाइमैक्स पे, एंड पे। सो चैप्टर में हमने लास्ट देखा था कि किस तरह से सांप और नेवला लड़ रहे थे, किस तरह से स्नेक और जो मोंगूस है उनकी लड़ाई हो रही थी। सो, द अभी हम पढ़ रहे थे कि जो मोंगूज है उसने स्नेक के गले पे अपने नाखून के निशान कर दिए थे। नाखून नहीं, अपने मुंह पे, वो मुंह से उसने उसका जो उसने नेवले ने अपने दांतों से उसके जो उसकी नेक है उस पे अपने वो उसने दांत गड़ाए थे। फिर उसने तब तक उसके गले को पकड़े रखा अपने दांतों से, अपने नाखून, अपने दांतों से, तब तक उसने उसके गले पे, स्नेक के गले को पकड़ के रखा जब तक स्नेक ने स्ट्रगल करना बंद नहीं कर दिया। मतलब स्नेक जब तक थक, स्नेक की कोई भी मूवमेंट नहीं हुई तब तक उसने इसको पकड़े रखा उसके गले से। सीज्ड मतलब बंद कर देना, स्ट्रगल करना बंद नहीं कर दिया। He then smelt along its quivering length, फिर उसने पूरा उसको स्मेल किया, ऊपर से नीचे तक सारा स्मेल किया। Gripped it round the hood, और उसने उसको उसके जो हुड, हुड का मतलब जो उसका गर्दन थी पूरा उसको उसने उस, बहुत जोर से उसने ग्रिप की। And dragged it into bushes, फिर वो उस कोबरा को झाड़ियों के पीछे ले गया। मतलब पहले उसने को, जो मोंगूज है उसने पूरा स्मेल किया, वो स्मेल करके क्या चेक कर रहा था कि भाई वो मर गया। फिर जब उसको लगा हाँ मर गया, फिर उसने उसको उसकी गर्दन से पकड़ के अंदर झाड़ियों में धकेल के ले गया। सो, मतलब फाइनली मोंगूस जीत गया। कोबरा और मोंगूस की फाइट में मोंगूस जीता। Seventeenth, the myna dropped cautiously to the ground. अब अब वो जो मैना थी वो धीरे धीरे ग्राउंड पे आई। हॉप्ड अबाउट, और वो हॉप्ड मतलब झांक के देखने लगी, जंप मार के देखने लगी। Peered into the bushes from the safe distance. So वो उसने जो बुशेस है, वो जो झाड़ियां हैं उस पर तांका झांकी की। And then with the shrill cry of congratulation, और उसने मतलब एक तरह से जैसे तीखी आवाज में कॉन्ग्रेचुलेशन बोला और फ्लू अवे, उड़ गई। मतलब वो जो मैना वो चाह रही थी कि स्नेक मर जाए, ठीक है। सो स्नेक जो होते हैं ये मतलब इनके अंडे खा जाते हैं, तो ये इनके दुश्मन ही होते हैं इनके भी बर्ड्स के। सो, वो खुश हो गई और फिर कॉन्ग्रेचुलेशन की मतलब जैसे बोल रही हो और वो उड़ गई, ठीक है। क्रो का भी, क्रो को भी मतलब स्नेक ने ही मार दिया, ऐसे उसको पटका था। तो फाइनली जब मोंगूस ने स्नेक को मारा तो वो खुश हो गई और उड़ गई।
सो रस्किन बॉन्ड ने लिखा था, ठीक है। ये जो मतलब जो छोटा बच्चा था स्टोरी के अंदर वो था रस्किन बॉन्ड। सो ये चैप्टर रस्किन बॉन्ड लिखा था, था क्या चैप्टर का नाम? banyan tree, ठीक है। So chapter the banyan tree जैसे चालू हुआ पेज नंबर 124 पे, तो हमने देखा कि मोंगूज और कोबरा के बारे में बताया गया था। फिर यहाँ पे चैप्टर चालू हो रहा है पेज नंबर 125 से। सो, बता रहे हैं कि भाई जो ग्रैंडफादर है, उसके ऑथर के जो ग्रैंडफादर हैं वो आ, मतलब वो घर में रहते हैं, उससे भी पुराना है उनका banyan tree, और वहाँ पे स्क्वायरल, स्नेल्स, बटरफ्लाइज पाए जाते हैं। और सबसे पहला दोस्त उसका स्क्वायरल था पोएट का, ऑथर का। फिर पेज नंबर 126 पे फिर ये जो banyan tree है वो उसमें छोटे छोटे मतलब छोटे छोटे फ्रूट्स भी उगे थे, फिग्स उगे थे, फिग मतलब अंजीर उगे थे, और बर्ड्स वहाँ पे आ जाते थे उसे खाने, बुलबुल और पैरट्स, मैना, क्रोज ये सब आ जाते थे। और जब अंजीर की सीज़न होती थी, जो banyan tree था वो सबसे ज़्यादा आवाज़ वाली जगह था। Halfway up the tree I I had built a crude platform where I could spend the afternoons. और वहीं पे पोएट ऑथर ने अपने लिए प्लेटफॉर्म बना लिया था और वहाँ वो किताबें पढ़ता था, ट्रेजर आइलैंड, हकलबेरी फिन और स्टोरी ऑफ डॉक्टर डूलिटल, ये तीन किताबें पढ़ता था। सो, जो उसने उसकी banyan tree की लाइब्रेरी बनाई उससे, जब उसे लगता था कि मैं पढ़ूँ नहीं तो वो लीव से नीचे देखता था। और एक दिन आफ्टरनून को उसने नीचे देखा कि कोबरा और मंगूस लड़ रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो वहाँ पे वो I was feeling drowsy myself, मतलब वो बहुत ज़्यादा उसको ड्राउजीनेस हो रहा था। सो वो रामू के साथ उसने सोचा कि बफेलोज और रामू के साथ मैं जाऊं। सो जब उसको पीछे उसने कोबरा देखा जो कैक्टस से निकल रहा था कोबरा, और उसी समय मोंगूस निकला झाड़ियों से, वो कोबरा के जाके सामने खड़ा हो गया और दोनों की फाइट एकदम वो देख पा रहा था। सो, कोबरा को पता था कि जो ग्रे मंगूज है जो थ्री फीट लॉन्ग है वो सुपर फाइटर है, क्लेवर है, अग्रेसिव है, पर कोबरा भी कम नहीं था। तो वो ज़ोर ज़ोर से मतलब घूम रहा था और ऐसे लग रहा था चैंपियंस की लड़ाई हो रही है, ठीक है। तो वो कोबरा हिस कर रहा था और कोबरा देखो छः फीट लंबा था। देखो मोंगूस की हाइट कितनी है, मोंगूस की हाइट यहाँ दी हुई है, मोंगूस की हाइट है देखो, the cobra knew only too well that grey mongoose three feet long, ठीक है, मोंगूस तीन फीट था और जो कोबरा है वो छह फीट था, ठीक है। सो मोंगूस ने जो बुश्ड his tell, उसने अपनी जोर से टेल ऐसे पछाड़ी और उसके जो बाल थे वो खड़े हो गए, नुकीले बाल थे। फिर ये सब देखते टाइम मैना और मैना भी देख रही थी और क्रो भी देख रहा था। सो घड़ी घड़ी वो लोग आगे जा रहे थे, फिर पीछे आ रहे थे। फिर एक बारी तो क्या हुआ, मतलब क्रो उस क्रो मतलब कोबरा को, कोबरा ने क्रो को जोर से स्ट्रक किया, ठीक है। सो इस तरह से मतलब क्रो जाके गिरा झाड़ियों में, ठीक है। ये क्रो देखो झाड़ियों में जाके, मतलब क्रो इतना दूर जाके गिरा, पता नहीं बहुत दूर जाके गिरा और वो मर गया, ठीक है, मतलब बीस फीट दूर जाके गिरा। फिर इसके बाद ये मोंगूस और स्नेक की चली रही थी लड़ाई और मोंगूस ने उसको गले से काटा और उस पर खून निकलने लगा और फिर से काटा और फिर वो तड़प तड़पने लगा और फिर मर गया और उसको वो झाड़ियों में ले गया। सो, मैना फिर धीरे से आई और वो देख के खुश हो गई कि चलो भाई कोबरा की डेथ हो गई। सो, ये रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखा गया चैप्टर था। सो, अब हम इसकी NCERT एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं। So working with the text में complete the following sentences. The old banyan tree did not belong to grandfather but only to the boy because. तो वो जो ओल्ड banyan tree था वो ग्रैंडफादर को बिलोंग नहीं करता, वो खाली उस लड़के को बिलोंग करता था। क्यों? सो, कारण क्या है? The old man was not strong enough to climb it. मतलब banyan tree क्यों खाली पोएट का था? पोएट जो ऑथर है वो क्यों ऐसे बोल रहा है, जिसने ये स्टोरी लिखी है वो क्यों बोल रहा है banyan tree मेरा है? क्योंकि वो जो बूढ़ा आदमी था वो इतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं था कि वो उसको चढ़ पाए। The old man was not in strong enough to climb it. Page number 132 पे the small grey squirrel became friendly when, वो जो छोटी सी स्क्वायरल थी, जो छोटी सी गिलहरी थी, वो दोस्त बन गई ऑथर की या पोएट की, उसकी ऑथर की दोस्त बन गई। कैसे बन गई? जब उसने देखा it found that The boy carried no catapult. जब उसने देखा कि उसके पास कोई वो नहीं है, मतलब क्या बोलते हैं उसे, कोई वो गुलेल नहीं है, कैटापुल्ट मतलब गुलेल, और एयरगन, उसके हाथ में कोई एयरगन नहीं है, तो वो उसकी दोस्त बन गई। वरना सब उसको परेशान करने आते थे स्क्वायरल को, पर जब इसने देखा कि ऑथर के हाथ कुछ भी नहीं है तो वो उसकी फ्रेंड बन गई। When the boy started to bring him pieces of cakes and biscuits, the squirrel, तो जब वो जो लड़का है उसके लिए केक और बिस्किट के पीसेस लेके आता था तो स्क्वायरल क्या करती थी, स्क्वायरल बिकेम बोल्ड इनफ, मतलब स्क्वायरल इतनी ज़्यादा तेज हो गई, बोल्ड हो गई, to take pieces of food from his hand, मतलब वो इतनी ज़्यादा बोल्ड हो गई कि वो उसके हाथ से जो है फूड के पीसेस उसके हाथ से ले गई। In the spring the banyan tree blank and blank would come there. So spring season थी, जो ये जो स्प्रिंग सीजन थी, वसंत सीजन थी, तो जो banyan tree है, the banyan tree blank and blank would come there. So banyan tree was full of small red figs, ठीक है। सो स्प्रिंग सीजन थी, जब वसंत ऋतु थी, तो जो banyan tree है, banyan tree में छोटे छोटे लाल कलर के फिग उगे, मतलब अमरूद उगे, ठीक है। स्प्रिंग सीजन में छोटे छोटे लाल अमरूद उगे। And blank would come there and birds of all kinds, हर तरह की बर्ड्स वहां आते थे। And birds of all kinds. The banyan tree served the boy as a, तो banyan tree बॉय के लिए क्या बन गया था, एक लाइब्रेरी बन गया था, रीडिंग रूम बन गया था। So as a reading room, so banyan tree boy के लिए रीडिंग रूम बन गया था, where he had made a rough platform. तो जहां उसने एक रफ प्लेटफॉर्म बना लिया था, मतलब एक अपने लिए प्लेटफॉर्म बना लिया था, to sit and read books, वो वहां बैठ के किताबें पढ़ता था।
Sit and read books. The young boy spent his afternoons in the tree. So young boy अपनी दोपहर पूरी वहाँ ट्री पे ही गुजार देता था। लीनिंग अगेंस्ट द ट्री, मतलब वो ट्री पे बैठ के अपनी पूरी दोपहर निकाल देता था। Leaning against the tree reading story books. So story books पढ़ते पढ़ते वो ट्री पे बैठे बैठे अपनी सारी दोपहर निकाल देता था। So so B part, answer the following questions. It was to be a battle of champions. ये, ये जो लड़ाई थी चैंपियंस की होने वाली थी। First part, what qualities did the two champions have? दोनों चैंपियंस मतलब मोंगूस और कोबरा में क्या क्वालिटीज थी? Pick out words and phrases from the paragraph above this line in the text and write them down. तो कौन सी क्वालिटीज चैंपियंस में होने वाली थी? वर्ड्स आप पिक आउट करो phrase and phrases from paragraphs and write them down. So आपको सब लिखना है। सो मोंगूस और कोबरा की क्वालिटीज लिखनी है आपको। सो मोंगूस क्या है? मोंगूस है ग्रेट फाइटर। सो मोंगूस की क्या क्वालिटीज है? मोंगूस है ए अ ग्रेट फाइटर। और कोबरा की क्या क्वालिटी है? Skilled and experienced fighter. So mongoose की क्वालिटी तो देखो, पहले mongoose a great fighter, cobra skilled and experienced fighter है। फिर भी मोंगूस वेरी क्लेवर है एंड स्विफ्ट है, फास्ट है। और cobra had a broad hood, जो कोबरा है उसका फन बहुत फैला हुआ है एंड पॉइजनस टीथ, और उसके दांत बहुत ज्यादा पॉइजनस हैं। फिर सी मेड कैलकुलेटेड मूव, जो मोंगूस है सोच समझ के कदम उठाता है। C swift in speed and attack, बहुत फास्ट है, ठीक है। मोंगूस सोच समझ के कदम उठाता है और कोबरा बहुत फास्ट, जो भी उसको करना होता है फास्ट स्विफ्टली करता है स्पीड में, और वो अटैक कर देता है, ठीक है। सो ये दोनों का डिफरेंस बिटवीन हुआ। अच्छा, अब क्या पूछ रहा है सेकंड, ये फर्स्ट पार्ट था, ये इसका फर्स्ट पार्ट हमने कंप्लीट किया। सेकंड पार्ट पूछ रहा है Second part, what did the cobra and the mongoose do to show their readiness for the fight? Mongoose और कोबरा दिखाना चाहते हैं कि भाई मैं भी तैयार हूँ, वो दिखाना चाहता है मैं भी तैयार हूँ लड़ने के लिए। तो वो क्या करते हैं दिखाने के लिए अपनी रेडीनेस कि हम तैयार हैं। So second part, the cobra produced a hissing sound. So cobra ने हिसिंग साउंड निकाली, मतलब वो जो कोबरा की आवाज होती है डंक की, to challenge the mongoose to a fight, मतलब वो मोंगूस को चैलेंज करने के लिए उसने ऐसी आवाज निकाली। It raised 3 feet of its body, और वो 3 फीट खड़ा हो गया। It raised 3 feet of its body off the ground, मतलब वो 3 फीट खड़ा हो गया ग्राउंड से। It spread its broad hood, उसने अपना फन फैलाया। हुड मतलब फन, फुड, ब्रॉड मतलब चौड़ा। सो कोबरा, कोबरा कैसी साउंड निकाल रहा था? हिसिंग साउंड निकाल रहा था, हिस हिस करके। मोंगूस को चैलेंज कर रहा था फाइट के लिए, और उसने अपना जो 3 फीट फन है, वो 3 फीट बॉडी वो ऊँची कर दी और वो अपना फन फैलाने लगा। तो ये इस तरह से कोबरा ने दिखाया कि मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ। मोंगूस ने कैसे दिखाया? सो मोंगूस ने, the mongoose bushed its tail. Mongoose ने क्या किया? Mongoose bushed its tail. Mongoose ने अपनी टेल, मतलब ऐसे टेल हिलाई। The long hair on its back also stood up. तो उसने जोर से अपनी जो टेल है वो हिलाई, तो उसके जो, अ, लॉन्ग हेयर थे, बड़े बड़े हेयर थे, वो खड़े हो गए। ठीक है, सो इस तरह से उसने, उसके जब शरीर के बाल खड़े हो गए तो मोंगूस ने दिखाया, उसने अपनी मतलब टेल पटकी और शरीर के बाल उसके खड़े हो गए, और कोबरा खुद 3 फीट खड़ा हो गया और अपना फन फैलाया। तो ये दोनों ऐसे दिखा रहे हैं कि भाई हम लड़ने के लिए तैयार हैं, ऐसा करके ये दोनों एक दूसरे को दिखा रहे हैं कि we are ready to fight. Next question, Question two, who were the two other two spectators? ये जो पूरी फाइट है देखने वाले और कौन दो जन थे जो देख रहे थे? What did they do? उन्होंने क्या किया? Did they watch और did they join in the fight? So क्या उन्होंने देखा या क्या वो फाइट में ज्वाइन हुए? कौन बाकी के दो देखने वाले थे, उन्होंने क्या किया, क्या उन्होंने देखा या क्या वो भी ज्वाइन करने वाले थे फाइट? क्वेश्चन टू, सो एक एक का आंसर करेंगे। Who were the other two, कौन थे दो और देखने वाले? What did they do, उन्होंने क्या किया? Did they watch और did they join in the fight? तो क्या उसने, उन्होंने देखी, क्या वो ज्वाइन हुए फाइट में? सो करेंगे इनका answer. So answer two, so who were the other two spectators, कौन थे देखने वाले? सो मैना और wild crow. So a myna and a wild crow were the other two spectators. मतलब जो मैना और वाइल्ड क्रो थे वो, वो दो और देखने वाले थे। What did they do, उन्होंने क्या किया? तो पहले तो वो कैक्टस प्लांट पे बैठ गए, ठीक है। So first of all they sat on the cactus plant. तो सबसे पहले ये लोग कैक्टस प्लांट पे बैठ गए to watch the outcome of the fight. वो लोग कैक्टस प्लांट पे बैठ गए ताकि उन्हें पता लगे फाइट का रिजल्ट क्या है। First of all they sat on the cactus plant to watch the outcome of the fight. Fight का हाल क्या होने वाला है वो देखने के लिए वो बैठ गए। In the end they took part in the game, और लास्ट में ये लोग भी भिड़ गए। In the end they took part in the game. Both tried to pick up the cobra, cobra. Both tried to pick up the cobra for their meal. मतलब एंड में, in the end they took part in the game. पहले ये लोग दूर से ही देख रहे थे कैक्टस पे बैठे बैठे, फिर बीच बीच में जा भी रहे थे। दोनों ने ट्राई किया कि वो कोबरा को, सांप को उठाएँ अपने खाने के लिए, मतलब सांप उनका खाना बनता भाई, उनको खाने के लिए उठाएँ, पर क्रो को तो डंक मार दिया सांप ने। The crow got bitten and died. तो ग्रो, क्रो को तो मार ही दिया कोबरा ने, उसको ओ, मतलब उसको दांत से लगा के उसको मार ही दिया। फिर मोंगूस ने क्या किया, मतलब मत, वो, वो तो क्रो ने तो उसको मार दिया, क्रो तो मर गया उसके डंक से। फिर the mongoose dragged the snake away into the bushes. फिर क्या किया, मोंगूस उसको झाड़ियों में लेके गया, मोंगूस स्नेक को झाड़ियों में लेके गया। The myna also flew away, the myna also flew away. So मैना भी उड़ गई। ठीक है, सो मोंगूस ने स्नेक को झाड़ियों में ले गया और मैना भी उड़ गई। सो इस तरह से मैना और वाइल्ड क्रो स्पेक्टेटर्स बने, मतलब देखने वाले बने। पहले एक कैक्टस पे बैठे, दोनों को देख रहे थे, दोनों ने गेम में पार्टिसिपेट किया, दोनों ने कोबरा को उठाने की कोशिश की अपने खाने के लिए। क्रो तो मार दिया गया और मोंगूस फिर स्नेक को जब झाड़ियों में ले गया तो मैना भी उड़ गई। Question 3, read the descriptions below of what the snake did and what the mongoose did. भाई क्या स्नेक ने क्या किया और मोंगूस ने क्या किया। अरेंज देयर एक्शंस, इनके एक्शंस अरेंज करो इन प्रॉपर ऑर्डर और इनके एक्शंस प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करो। ठीक है, सो ये सारे डिस्क्रिप्शंस रीड करो और उनके एक्शंस अरेंज करो। ठीक है, सो फर्स्ट है ceased to struggle, second try to mesmerize the mongoose, third coiled itself around the mongoose, fourth struck the crow, fifth struck again and missed, sixth struck on the side that the mongoose pretended to attack, grabbed the snake by the stout snout, dragged the snake into bushes, darted away and bit the cobra on the back, pretended to attack on the, uh, the cobra on one side, refused to look into snake's eyes, sprang aside, jumped in and bit. So, uh, ये सारे डिस्क्रिप्शंस आपको पढ़ने हैं और आपको बताना है क्या किसके साथ मैच होगा, मतलब मैच नहीं, सॉरी भाई, सबसे पहले भाई स्नेक ने क्या किया और फिर यहाँ मोंगूस ने क्या किया, मतलब अरेंज करना है। ठीक है, सो सबसे पहले, uh, tried to mesmerize the mongoose, snake ने पहले सबसे पहले मोंगूस को मेस्मराइज करने की कोशिश की। मेस्मराइज मतलब हिप्नो, हिप्नोटाइज, मतलब अपनी आंखें, चमकीली आंखों में उसने उसको, चमकीली आंखों से उसको बहकाने की कोशिश की, पर वो बहका ही नहीं। फिर उसने क्या किया, Struck on the side that the mongoose pretended to attack, वो उसने जोर से हिट किया मोंगूस की तरफ। सो सेकेंड पार्ट ये। फिर, फिर से उसने स्ट्रक किया, फिर से उसने उसको स्ट्रक किया एंड मिस्ड। तो फिर उसने, फिर से उसने उसको स्ट्रक किया थर्ड, पर मिस हो गया। फिर नेक्स्ट पार्ट, क्रो को स्ट्रक किया, उसने जोर से क्रो को झटका दिया। Fifth part, ceased to struggle, मतलब वो सीज्ड टू स्ट्रगल का मतलब क्या हुआ? सीज्ड टू स्ट्रगल मतलब वो, अ, अब नहीं लड़ नहीं पा रहा था, लड़ना उसने बंद कर दिया, ठीक है। So coiled itself around the mongoose, fifth number, coiled itself around the mongoose, mongoose के इर्द गिर्द कॉइल करने लगा, खुद को जकड़ने लगा। फिर last sixth, cease to struggle, कुछ नहीं किया उसने, मतलब फिर स्ट्रगल करना भी बंद कर दिया। सबसे पहले try to mesmerise the mongoose, mongoose को मंत्रमुग्ध करने की कोशिश की, मतलब उसको आंखों से हिप्नोटाइज करने की कोशिश की। Second, struck on the side that mongoose pretended, attack किया उसने। थर्ड, फिर से अटैक किया। फोर्थ, क्रो को अटैक किया। फिफ्थ, मोंगूस के इर्द गिर्द उसने, अ, कॉइल किया, जकड़ा खुद को, सीज टू स्ट्रगल, पर फिर वो कुछ नहीं कर पाया, ठीक है। सो ये एक स्नेक ने किया, इसको हमने अरेंज किया, ठीक है। अब इसको अरेंज करो। सो सबसे पहले मोंगूस, सबसे पहले it refused to look into the snake eyes, उसने स्नेक की आईज में देखा ही नहीं। Refused to look into the snake's eyes, snake की आईज में देखा ही नहीं। Second, pretended to attack the cobra on one side, तो उसने प्रिटेंड किया कि मैं कोबरा को एक साइड पे अटैक कर रहा हूँ। Pretended to attack the cobra on one side. फिर next, sprang aside, jumped in and bit, तो फिर वो उस पे, अ, मतलब जंप किया उसने, ठीक है, sprang aside and jumped in and bit, ठीक है। फिर उसने क्या किया, स्नेक को उसके गले से पकड़ा, ठीक है। So, uh, grabbed, uh, darted away and bit the cobra on the back, उसने फिर उसके बैक पे, उसने उसके बैक पे वो भरा, मतलब बैक पे खून निकाला। सो उसने उसकी पीठ से खून निकाला, फोर्थ नंबर। फिर फिफ्थ, उसको उससे उसके गले से पकड़ लिया, grab the snake by the snout, snout मतलब गला, ठीक है। फिर drag the snake into the bushes, फिर उसको झाड़ियों में ले गया, ठीक है, मारने के लिए उसको झाड़ियों में ले गया। So refuse to look into snake eyes में नहीं देखा, उसने देखा कि भाई कोबरा को अटैक कर रहा हूँ, फिर जंप किया, फिर उसको पीछे उसने काटा, स्नेक को पकड़ा और उसको झाड़ियों में ले गया। Question 4, what happened to the crow in the end? End में क्रो के साथ क्या हुआ? सो एंड में the crow got bitten by the cobra and it lay dead. So the crow got bitten by the cobra and it lay dead. ठीक है, क्रो को कोबरा ने काटा, the crow got bitten by the cobra, crow को कोबरा ने काटा और वो मर गया। What did the myna do finally? Finally मैना ने क्या किया? So second number, the myna flew to the ground, वो नीचे उड़ के आई, फ्लू टू द ग्राउंड, नीचे उड़ के आई, flew to the ground, looked into the bushes, फिर उसने कहाँ देखा? झाड़ियों में, लुक्ड इनटू द बुशेस, उसने झाड़ियों में देखा। Gave a shrill cry and flew away, gave a shrill cry, और वो जोर से चिल्लाने लगी, and flew away, gave a shrill cry and flew away, और उड़ गई। ठीक है, सो मैना ने क्या किया? Myna flew to the ground, मैना ग्राउंड में उड़ के आई, बुशेस में, झाड़ियों में देखने लगी और जोर से चीखी और उड़ गई। ठीक है, सो ये मैना ने किया। ठीक है, a the word round usually means a kind of shape, what is its meaning in the story? So जो राउंड वर्ड है इसका मतलब शेप होता है, तो इसका स्टोरी में मतलब क्या है? राउंड वर्ड का मतलब क्या है स्टोरी में? सो So round word का मतलब स्टोरी में क्या है? The round, the word round usually means a shape. Round मतलब एक शेप होती है, बट इसकी स्टोरी में मीनिंग क्या है? राउंड का स्टोरी में मीनिंग क्या है? सो स्टोरी में राउंड का मतलब दूसरा वही फाइट करने का दूसरा राउंड, मतलब second course of fight. So इन मतलब राउंड का मतलब स्टोरी में है second course of fight. So इसका मतलब है the second course of fight. ठीक है, सेकेंड कोर्स ऑफ फाइट मतलब दूसरी बारी लड़ाई, second course of fight. Find five words in the following paragraph which are generally associated with trees. So पांच शब्द ढूंढो जो ट्रीज से जुड़े हुए हैं पर यहाँ पे वो डिफरेंटली यूज हो रहे हैं। So find five words in the which are generally associated but here they have been used differently. Underline the words. So पांच शब्द हैं। सो सबसे पहले देखो leaves, Hari leaves for work at nine. So यहाँ लीव्स, स्टोरी में लीव्स का मतलब ब्रांचेस हैं। सो पहला शब्द ये हुआ leaves. He works in the local branch of the firm, firm की लोकल ब्रांच में काम करता है और यहाँ ब्रांच ट्री की ब्रांच है। Second, of the firm of which his uncle is the owner. Hari success is really the fruit of his own labour. Hari की जीत है उसकी फल, उसकी मेहनत का फल है। सो ये थर्ड नंबर हुआ। He is happy but he has a small problem. खुश है पर उसको छोटी सी तकलीफ है। क्या? The root cause of his problem is a stray dog near his office. Root cause मतलब जड़। अच्छा यहाँ पे देखो ये भी ट्री में यूज होता है, मतलब एक पालतू जानवर, पालतू कुत्ता, उसकी एक आवारा कुत्ता, उसकी प्रॉब्लम है। The dog welcomes Hari with the loud bark every day. Dog रोज हरी को बार्क करता है उस पर। सो ये देखो ये जो सारे वर्ड यूज हुए हैं ये एक्चुअली इन सेंटेंसेस के लिए हैं, बट अगर आप देखो तो सारे ट्री के पार्ट्स हैं। हरी लीव्स फॉर वर्क मतलब काम पे जाता है। The local branch of the firm मतलब फर्म की एक ब्रांच, फर्म की एक, फर्म का एक हिस्सा। रियल फ्रूट मतलब सच्चाई का फ-, भाई मेहनत का फल। फिर रूट कॉज मतलब मेन कॉज, रूट का ना मेन। बार्क एवरी डे मतलब भौंकना, और बार्क का मतलब ट्री में, ट्री में वो होता है छाल उसकी, ट्री की, भाई ट्री के जो ऊपर अपर लेयर होता है। सो इस तरह से ये एक दो तीन चार पांच शब्द अलग तरह से यूज हुए हैं। अच्छा अब यहाँ देखो बी वाला part. The words in the box are all words that describe movement. Use them to fill in the blanks in the sentences below. So ये जो सारे वर्ड्स हैं, dived, gliding, sprang, darting, Whipped, back, delving. So ये जो सारे शब्द हैं ये मूवमेंट के लिए यूज होते हैं, तो आप ये इसमें से ढूंढ के लिखो। सो, सबसे पहले when he began to trust me, जब वो मुझ पे विश्वास करने लगा, the squirrel began blank into my pockets for morsels of cake. फिर वो मेरे पॉकेट में भी चला जाता था केक के टुकड़ों के लिए। So delving, began delving. I saw a cobra blank out of a clump of cactus. मैंने कोबरा को कैक्टस से निकलते देखा। ग्लाइडिंग मतलब एक कैक्टस से वो ग्लाइड करता हुआ निकला। The snake hissed his forked tongue, और स्नेक अपनी टंग से हिस हिस करने लगा। Blank in and out, so darting in and out, so darting in and out, वो अंदर बाहर करने लगा अपनी tongue. When the cobra tried to bite it, जब कोबरा ने उसको बाइट करने, द मोंगूज स्प्रैंग असाइड, तो मोंगूज ने उसे जोर से छड़क दिया, स्प्रैंग कर दिया। The snake blank his head blank to strike the crow. The snake whipped his head, तो स्नेक ने अपना सर उठाया, विप्ड किया। Blank to strike his head back, तो उसने अपना पीठ whip, the snake whipped his head back to strike the crow, मतलब वो अपना उसने सर पीछे मुड़ाया उसको मारने के लिए। The birds blank at the snake, so birds ने स्नेक की तरफ क्या किया, द बर्ड्स डाइव्ड, वो डाइव करके स्नेक की तरफ आए। सो ये थे, ये सारे शब्द मूवमेंट दिखा रहे हैं और ये, so these words show the movement. Next देखते हैं C, find words in the story which show things striking violently against each other. So इस स्टोरी में से शब्द ढूंढो जो दिखाते हैं कि भाई, अ, एक दूसरे से टकराना जोर से। The cobra struck the crow his snout T H blank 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 I N G against its body. So thudding, T H U double D I N G, thudding against its body, तो मतलब जोर से टकराना, थर्ड करना। The crow and the myna C blank double L blank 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 in mid air. So एक दूसरे से टकराए, कोलाइड होए, collided.
The birds dived at the snake. जो बर्ड्स हैं स्नेक की तरफ डाइव डाइव करते आए, but B blank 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 D into each other instead, पर वो एक दूसरे से टकरा गए। Bumped, B U M P E D, एक दूसरे पे बम्प बम्प कर गए, bumped into each other instead, पर वो एक दूसरे से बम्प कर गए, ठीक है, एक दूसरे से टकरा गए। सो, ये सब आपके ब्लैंक्स थे, ठीक है, जोर से टकराना। सो, ये सारे थर्डिंग, कोलाइडेड, बम्प्ड। डी देखते हैं, D part. Look at the sentences. In the spring, birds of all kinds would flock into the banyan tree's branches. I would spend the afternoon there. Grandfather at 65 could no longer climb the banyan tree. I could hi- hide myself in its branches. I could look down through the leaves at the world below. I could read there. Would tells us what the author used to do or what used to happen. Could tells us what the author was usually able to or grandfather is now not able to do. So यहाँ देखो वुड वाले सेंटेंसेस यूज हुए हैं और यहाँ हुए हैं कुड वाले। सो वुड वाले सेंटेंसेस यूज होते हैं, वो दिखाते हैं कि ऑथर क्या करता रह, पहले क्या करता था, और कुड वाले सेंटेंसेस दिखाते हैं कि ऑथर क्या कर पाता है और उसके ग्रैंडफादर क्या अब नहीं कर पाते। So choose would and could to replace the italicized words in the following sentences. तो यहाँ आपको वुड और कुड डालना है। Grandfather says in olden days elephants were able to fly in the sky. So elephants, यहाँ इटैलिसाइज्ड वर्ड्स कौन से हैं? Were able. So were able को रिप्लेस किससे करेंगे? वर एबल को रिप्लेस करें। सो वर एबल को रिप्लेस करेंगे कुड के साथ। सो यहाँ आएगा could. So could fly, were able to के जगह क्या आ जाएगा? Could fly. Could fly in the sky like clouds. So they were, were की जगह क्या आएगा? They were also able to change their shapes. So they could also, ठीक है। सो वर की जगह could, they could change their shapes. They used to fly behind clouds and frighten them. तो they would, used की जगह क्या आएगा? Would.
यहाँ पे यूज्ड टू की जगह would. They would fly behind clouds and frighten them. People would, यहाँ पे भी would look up at the sky in wonder. ठीक है, अच्छा अब यहाँ देखो, because there was no electricity used to get up with the sun and he used to go. So used की जगह क्या आएगा? वुड. यहाँ पे भी वुड. यूज्ड टू की जगह वुड गेट अप. ठीक है, यहाँ पे भी यूज्ड टू की जगह वुड, यूज्ड टू की जगह वुड, वर एबल टू की जगह कुड, वर एबल टू की जगह could. They, they could change their shapes, they could change their shapes, they could also were able to की जगह, और यहाँ यूज टू की जगह would. Like the owl he was able to, so यहाँ पे भी देखो यूज्ड टू की जगह would, he was able to, so able to की जगह कुड, एबल टू की जगह कुड आएगा, एबल टू की जगह कुड, वॉज एबल टू की जगह कुड. ठीक है, सो कुड कहाँ आएगा? वॉज एबल टू की जगह, और वुड कहाँ आएगा? यूज्ड टू की जगह. ठीक है, so this was the end of this exercise. आगे भी है, so we will try to do it in another lecture. So आगे कुछ खास नहीं है, but we will see in the next lecture. So with this I am ending my this lecture. I am requesting you to write each and everything properly. जो भी चीज़ आज हमने समझी, write each and everything properly. This is me your Ishika ma'am requesting you again to, uh, read the entire chapter and write the exercise properly and WhatsApp me the entire thing. Thank you. Thanks a lot.